नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दॉक्टर मीलम शर्मा इस विडियो में हम दिसकस करेंगे की Atrobex Tablet का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है Atrobex Tablet को कैसे लेना चाहिए और Atrobex Tablet की वज़़ से क्या साइड इफ्धिक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि एच्चोबैक्स टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए एच्चोबैक्स एक ब्रैंड नेम है एच्चोबैक्स टैबलेट के अंदर सौर्ट कमपोजिशन इतोरिकोकसिब होता है एच्चोबैक्स टैबलेट 60 mg, 90 mg वे 120 mg की स्ट्रेंथ में अविलेबल है एच्चोबैक्स टैबलेट का उपयोग शरीर में दर्थ होने पर और सूजन को कम करने के लिए एच्चोबैक्स टैबलेट का उपयोग किया जाता है यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़़ से सूजन आ गई है तो एच्चोबैक्स टैबलेट दर्थ के साथ साथ सूजन को भी कम करती है एट्रोबैक्स टैबलेट का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर, शरीर की हड्डियों वर शरीर के जोडों में दर्ध होने पर, सिरदर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्ध, कान के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडिशन्स में एट्रो प्रेटोइड अर्थराइटिस और ऑस्टियो आर्थराइटिस होने पर भी जोडों में दर्द और सूजन को कम करने के लिए भी एट्रोबैक्स टैबलेट का उप्योग किया जाता है। इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म के दोरान भी दर्द से राहत पाने के लिए एट्रोबैक्स टैबलेट का उप्योग किया जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक यानी लगातार कई महिनों या कई सालों तक एट्रोबैक्स टैबलेट का सेवन करने की वज़ह से पेट में ब्लीडिंग होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की एच्चोबैक्स टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। एच्चोबैक्स टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर एट्रोबैक्स 60 mg टैबलेट को दिन में एक बार ही लेने की सलाह देते हैं। बीमारी की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्तर डोज को बढ़ा कर एट्रोबैक्स 90 mg टैबलेट या एट्रोबैक्स 120 mg टैबलेट को भी दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं। कुछ व्यक्तियों को डॉक्तर केवल दर्द होने पर ही एट्रोबैक्स टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं। एट्रोबैक्स टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको एच्चोबैक्स टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि एच्चोबैक्स टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। 16 साल से कम उम्र के बच्चो को एच्चोबैक्स टैबलेट को देना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना एच्चोबैक्स टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। एच्चोबैक्स टैबलेट के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। क्योंकि एच्चोबैक्स टैबलेट के साथ शराब का सेवन करने की वज़ह से पेट में ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए एच्चोबैक्स टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित पर रेक्मेंडेड नहीं है एच्चोबैक्स टैबलेट मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को लुकसान पहुँचा सकती है और स्तनपान करा रही महिलाओं में एच्चोबैक्स टैबलेट मा के दूद के जरीए बच्चे तक पहुँच सकती है और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्स पैदा कर सकती है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को एच्रोबैक्स टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका एच्रोबैक्स टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। वीडियो किवरणे संबंद आपका एच्रोबैक्स टैबलेट कर देखने प्राइबले एगर आपका एच्रोबैक्स टेखने सेंगर